आईए साब आईए यह है चाइना की चीना कंजम खाते ही मुह में बाहर आए और ज्यादा खालो तो मुह से बाहर आए काफी उतार चड़ाव रहे जीवन में लेकिन पीसे नहीं आटा हूँ आगे की और कदम बढ़ाया है और बढ़ाता जा रहा हूँ मैनत कर रहा हूँ परिश्रम कर रहा हूँ जीवन हमारे घर का था उसे इसाब से तो बहुत कटनाईया हुई है लेकिन माता पिता ने हमेशा स हुआ था मैं पहले से साटेक आया था मुझे और आठ दिन बाद मेरा नाटक था मैं थियर्टर की जो एक्ससाइज है उसको मैं अगबार लेता था अलग तरीके की न्यूज जो होती थी उनको मैं चबा चबा कर बुलता था और आठ दिन के अंदर मैंने अपनी आवाज को एक किता बड़ा आवार्ड मिला है कैसा रहा आपका एक्सपीरिंस और कैसे शुरू कि आमने यह जोईनी है यह आवार्ड मेरे लिए गर्प की बात है और इतने बड़े नामों के साथ मुझे नॉमिनेट किया गया यह साहिद मेरा जो काम है या मैं करने का प्रयास कर रहा हूं काम वो सपलता है और मैं चाहता हूं कि मैं ऐसे ही काम करते रहूं काम ही आवार्ड समझताओं मैं उस की शुरुवार कैसे हяж में आपनी आप्टिंग में कैसे शुरुवार थी एक्टिंग में मैं दो हजार पाच। दो हजार पाच Esta topic में मैं इस फिल्ड में आया था इससे में मिर्ची बेचता था ग्रीन चिली और लोग प्यार से मुझे मिर्ची सेट बोलते हैं और आज भी बोलते हैं और मुझे अपने अतीत को अगर कोई मेरे बताता है तो मुझे बहुत अच्छा लगता है कि मैं वहां से यहां पर आया हूं और काफी उतार चड़ा रहे जीव का तो मैं बोलता था तो लोग बहुत खुश होते थे तो 2005 में ही ऐसे साती कलाकार मिल गए थे मुझे एमपी नगर से लेकर अपना हवीब गंज स्टेशन तक मेरा काम चलता था मिर्ची का तो वहां रंग कर्मी दोस्त लोग मिलते थे तो वह मेरा स्टाइल देखकर के बोल दाता था तो 2005 से थेटर में आया हूं और कंटीनियू काम करना हूं और उपर वाले से यही दुआए कि करता रहूं तो आपने असी लावा कोई मूवी में भी कौन किया है विए के जिए तयाटर के अलावा मैंने फिल्म की है और तिगमांसु दूलिया जी की यारह फिल्म की जूपी जो कि अवर्ड मिलाता, जो की अनुज गुलाठी, यंग डिरेक्टर है, उनकी फिल्म थी, यंग निस्ट मैं उसके लिए मिलाता, और अभी जो यह अवर्ड मिला है, यह भी यंग डिरेक्टर हैं, पुनाल स्रीवास्तों जो की गुपाल के ही हैं, और बहुत खूबसूरत सोच, ब में मिर्च बेच करके मेरा एक दुकान थी, वहाँ पर एक सबका एक खिया होता है, कि आकरी में कहीं पर जाकर चाइवाय कीते हैं, आराम से बैठते हैं, अपना हिसाब जोड़ता था हुआ, तो पोपाल के रंकर्मी मेरे जो गुरुदेव है अभी बालेंदर सिंग जी, वो जबलपूर से रविंद्र मुरहार जी थे, वासू मित्रा जी, ये सारे लोग महाँ पर चाई पीने जाते थे, तो मुझे देखते थे यार ये लड़का डिफरेंट तरीके का बोलता है और इसकी चीज़े बहुत अच्छी लगती है, तो मुझे ओफर दिया कि क्या तुम नाटक करोगे क्या, तो मैंने का, मेरे मुझे निकल गया एक दम से, बिलकुल करूँ मा, और इन्होंने मुझे अपने नाटक में ले लिया, तो पहला ही नाटक था मेरा, रिहसल दा सबजेक्ट इस बूमेन, जिसमें मैंने तीन करेक्टर किये थे, और तीनों बड़े हराम ती या मेरा जीवन हमारे घर का था, उसे हिसाब से तो बहुत कठनाईया हुई है, लेकिन माता पिता ने हमेशा सपोर्ट किया, आज मेरे पिता जी नहीं है इस दुनिया में, तो यह आवार्ड मैं चाहता हूँ कि वो उपर से जहां भी हो, आशिरवाद देम जी. जब आपने शुरुआत के लिए तो आपके उम्र क्यार पहुए है? लगबग मैं 20 साल हो गया, आज मैं 44 साल का हूँ, मैं बहुत ही यंग था, 22-25 साल कही रहा हूँगा. तो इसमें आपने बहुता रहतार चरहार देखे हूँ, तो इसके बारे में बताना चाहेंगे? हाँ जी, 2011 में मुझे पैलेसिस हुआ था मैं, पैलेसिस अटेक आया था मुझे, और 8 दिन बाद मेरा नाटक था, जो किसी और में होना था, प्रो डिरेक्टर साब ने मुझे अइस देखा कि यार, तुमारी आवाज चली गई है, आवाज में बोलनी पाता था, पापा को फापा बोलने लगा था हूँ, तो मैंने कहा बोलने लगी कि लिए मुकिस तुम रहने दो मैं किसी और से करा लुँगा, लेकिन मेरे अंदर एक जिद है, तो मैंने अहा नहीं स तरीके की न्यूस जो होती थी उनको मैं चबा चबा कर बुलता था और आट दिन के अंदर मैंने अपनी आवाज को एकड़म किलियर किया और उस नाटक को मैंने किया तो पहले सी जैसी बिमारी जो है उसको हावी नहीं होने दिया मैंने और अपना कर्म किया ऐसे बहुत सारे उतार चड़ाओ आये जीवन में तो जिस चीज के लिए आप बहुत पेमस हुए जिस चीज से आपको नाटक में इंट्री मिली एक यह अलग-अलग आवाज में मिर्ची बेचने की जो आपकी कला है क्या आप वो दर्शकों को दिखा सकते हैं कैसे आप यह क्या करते हैं जी में आपका सक्रीया